अगर आपको भी मोमोज़ खाना पसंद है तो ये वीडियो आपको एक बार ज़रूर देखना चाहिए, क्योंकि आप जब भी घर पे बनाते होंगे मोमोज़ तो चटनी में वो टेस्ट नहीं आ पाता है जो मार्केट वाली चटनी में रहता है। तो वो सारे टिप्स आज आपको मैं बताऊंगी एंड सीक्रेट चीज़ें भी। अगर आपको मोमोज़ देखना है, मोमोज़ का वीडियो, तो आप कमेंट में लिखिए, मैं उसका भी वीडियो शेयर करूँगी। तो चलिए पहले बिल्कुल market style chutney की recipe शेयर करते हैं आपके साथ।
हेलो फ्रेंड्स, मैं Nidhi, मेरे चैनल hope with Nidhi में आप सभी का एक बार फिर से स्वागत है।
तो फ्रेंड्स, यहाँ जो आज हम चटनी बनाएंगे बिल्कुल मेरे तरीके से आप एक बार ट्राई कीजिएगा। अगर आपको मार्केट वाला टेस्ट ना मिले तो आप दोबारा मेरे वीडियो पे आके डिसलाइक कर सकते हैं। तो चलिए बनाते हैं momos ki chutney. तो momos ki chutney बनाने के लिए हमें सबसे पहले ये सूखी हुई लाल मिर्च चाहिए। तो इसमें अगर डंठल है तो हमें तोड़ लेना है। ये चटनी थोड़ी स्पाइसी होती है, इसीलिए हम इनके बीज नहीं निकालेंगे। और सूखी लाल मिर्च के साथ में हमें ये कुछ लाल लाल टमाटर चाहिए। मेरे पास में ये बहुत ज़्यादा लाल तो नहीं थे, देखिए यहाँ पे हल्का सा पीलापन है, लेकिन अगर आपके पास जो टमाटर एकदम लाल हो तो और भी अच्छी बात है। तो यहाँ पे देखिए हम जो है टमाटर के ये जो पार्ट होता है हार्ड वाला, इसको हम कट करके निकाल देंगे, क्योंकि कहते हैं हमें इन्हें नहीं खाना चाहिए। तो इस तरीके से देखिए हमने टमाटर के सभी जो हार्ड वाला पार्ट है हमने काट करके निकाल दिया है। अब गैस ऑन करके हम एक पैन रखेंगे, उसमें हम डालेंगे थोड़ा सा पानी। तो पानी वही हम एक से डेढ़ गिलास लेंगे और उसके बाद फिर हम उसमें ऐड करेंगे ये जो सूखी हुई लाल मिर्च थी और साथ में ये जो टमाटर हैं कटे हुए। तो हमें इन दोनों को थोड़ी देर के लिए बॉयल करना है, वही लगभग तीन से चार मिनट के लिए। गैस को हाई फ्लेम में रखना है यहाँ पे। तो चलिए अब हम इसको ढक करके पका लेते हैं। तो यहाँ देखिए ये बॉयल हो रहे हैं अच्छे से। तो अभी पूरा परफेक्ट बॉयल नहीं हुआ है, तो हम थोड़ी देर फिर से ढक के इसको पकाएंगे। तो यहाँ देखिए फिर पहले हमने दो मिनट पकाया था, उसके बाद फिर से हम यहाँ पे दो मिनट हम इसको बॉयल कर रहे हैं। तो चलिए अब हम इसको एक बार चेक कर लेते हैं। तो जो ये मिर्च है वो गल चुकी है, ये देखिए इस तरीके से। और जो टमाटर है इसको हमें पलट के देखना है। आप देख सकते हैं छिलका ईज़िली इससे रिमूव हो रहा है, तो यानी कि ये बॉयल हो चुके हैं। तो अब हम गैस को कर देंगे ऑफ और इसको हम थोड़ी देर ढका रहने देंगे ऐसे। लगभग हम इसको एक मिनट तक ढकने के बाद फिर हम इसको छान लेंगे छन्नी की सहायता से। तो ये देखिए फ्रेंड्स, इस तरीके से हमें छान लेना है और थोड़ा सा ठंडा होने लगेगा तब हम इससे क्या करेंगे, जो इसके छिलके हैं ये हमें हटाने हैं। तो बहुत ही आराम से ये काम करें, क्योंकि अभी भी जो ये टमाटर है ये गर्म है, लेकिन मुझे वीडियो बनाना है जल्दी आप लोगों के लिए, तो इसलिए मैं ये रिस्क ले रही हूँ। आप आसानी से जब ठंडा हो जाए तभी इसका छिलका उतारें। तो यहाँ देखिए छिलका उतर चुका है इस तरीके से सभी जो टमाटर हैं इनका।
और अब हम इसको थोड़ी देर ठंडा होने देंगे क्योंकि हमें गरम-गरम जो है मिक्सी के जार में नहीं इसको ऐड करना है, अदरवाइज़ फिर ये रिस्क रहता है। तो अब हम इसको थोड़ी देर ठंडा होने के बाद फिर हम इसको ग्राइंड कर लेंगे। तो यहाँ देखिए इस तरीके से हमने ग्राइंड किया है। एक बार चम्मच की सहायता से हमें चेक कर लेना है। तो फ्रेंड्स यहाँ पे हाथों का इस्तेमाल ना करें क्योंकि ये जो मिर्च है ये डायरेक्टली मतलब हाथों का इस्तेमाल ना करें, चम्मच की सहायता से इसको छुएं क्योंकि ये जो है बहुत ही तीखा रहेगा। तो इसको देखिए इस तरीके से पेस्ट तैयार हो गया, हमने निकाल लिया है। अब गैस को ऑन करके हम उसमें पैन फिर से रखेंगे, पैन या कढ़ाई कुछ भी रख सकते हैं, और उसमें ऐड करेंगे थोड़ा सा तेल। तो यहाँ पे देखिए हम क्या करेंगे, रिफाइंड ऑयल हम यहाँ पे यूज़ कर रहे हैं थोड़ा सा, बहुत ज़्यादा नहीं, बस दो से तीन चम्मच हमें जो ऑयल है वो ऐड करना है। और जैसे ही तेल गर्म हो जाएगा हम उसमें थोड़ा सा बारीक कटी हुई लहसुन ऐड करेंगे। लहसुन को हम थोड़ा सा चलाएंगे, बिल्कुल हमें डार्क ब्राउन नहीं करना है, तभी हम उसमें ऐड करेंगे बारीक कटा हुआ अदरक। तो इन दोनों से ही बहुत अच्छा चटनी में टेस्ट आता है। आप इसकी जगह पेस्ट भी ऐड कर सकते हैं जिंजर गार्लिक का। और अब हमने क्या किया है, बस थोड़ा सा ही चलाने के बाद हमने इसमें जो पेस्ट हमने तैयार किया था टमाटर और लाल मिर्च का, वो हम इसमें ऐड कर देंगे और ऐसे चला देंगे। इस तरीके से थोड़ी देर देखिए ये पकने लगा है धीरे धीरे। तो अब हम इसमें ऐड करेंगे सोया सॉस। जी हाँ, मार्केट वाले सोया सॉस ज़रूर यूज़ करते हैं, तभी आप घर पे चाहे जितना भी कोशिश कर लें वो टेस्ट नहीं आ पाता है। और ये है फूड कलर, तो ये मार्केट वाले यूज़ करते हैं इसलिए मैं बता रही हूँ, अदरवाइज़ आप घर पे चाहें इसको स्किप भी कर सकते हैं। और अब हमने थोड़ा सा नमक ऐड कर दिया है। तो फ्रेंड जो फूड कलर है वो ऑप्शनल है, लेकिन बिल्कुल मैं मार्केट वाली चटनी बता रही हूँ इसलिए आपको ऐड करके दिखा रही हूँ। और ये है अजीनोमोटो, ये वो सीक्रेट है जो मार्केट वाले यूज़ करते हैं, लेकिन ये हमारी सेहत के लिए हार्मफुल होता है। तो घर पे आप कोशिश करें ना इसको बहुत कम यूज़ किया करें। और ये है वाइट विनेगर यानी कि सफ़ेद सिरका। तो फ्रेंड्स आज जो वीडियो में मैं जो भी इंग्रेडिएंट्स बता रही हूँ वो मार्केट वाले ज़रूर यूज़ करते हैं। और थोड़ी सी हम यहाँ पर चीनी ऐड करेंगे, बहुत ही थोड़ी सी, इससे जो हमारी जो चटनी का टेस्ट है वो बैलेंस रहता है। तो बहुत ज़्यादा हमें चीनी नहीं ऐड करनी है। और ये देखिए बस थोड़ा सा हमने पका दिया है मिला के और ये चटनी परफेक्ट बन के तैयार है। तो फ्रेंड्स ये देखिए इस तरीके से मार्केट वाले यूज़ करते हैं, हम लोग उस चटनी को खाते चले जाते हैं, घर में सोचते हैं ये टेस्ट क्यों नहीं आ पाता है। तो वो लोग कुछ ऐसी चीज़ें भी ऐड कर देते हैं जो हमारी सेहत के लिए हार्मफुल रहती है। लेकिन आप अगर ये चटनी यूज़ करना चाहते हैं तो ट्राई कीजिए एक बार। और अगर सेम इसी मेथड से आप बनाएंगे तो अगर वही टेस्ट आए मार्केट वाला तो आप वीडियो को लाइक कीजिएगा। मेरे चैनल पे पहली बार आए तो सब्सक्राइब कीजिएगा। कीमती समय देने के लिए धन्यवाद। Thank you.